नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे और आप देख रहे हैं GO vlogs. दोस्तों, एक पाम हमारे सामने आया है और इसका हम एनालिसिस करने जा रहे हैं। देखिएगा, हमारे हस्तरेखा शास्त्र में इन उंगलियों का बहुत महत्वपूर्ण स्थान माना गया है। आप देख रहे होंगे, तर्जनी हुई और हमारी अनामिका हुई, हमारी कनिष्ठा हुई और हमारी मध्यमा हुई। ये उंगलियां क्रमशः बृहस्पति, शनि, सूर्य और बुध इन पर्वतों पर आधारित होती है। ये हमारी तर्जनी होती है, ये हमारी मध्यमा होती है, ये हमारी अनामिका होती है और ये हमारी कनिष्ठा होती है। ये किसको रिप्रेजेंट करती है? ये हमारी बृहस्पति की उंगली है, ये हमारी शनि की उंगली है, ये हमारी सूर्य की उंगली है और ये हमारी है बुध की उंगली। अब देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पे तर्जनी और मध्यमा उंगली के जो तीसरा पर्व है, तीसरा पर्व है, इसके बीच आपको छिद्र दिखाई पड़ रहा है। ये इंगित करता है कि जातक को 35 वर्ष की उम्र तक धन के मामले में संघर्ष रहेगा और ये किसी भी तरह से रहने वाला है और रहेगा ही रहेगा, चाहे ग्रह नक्षत्र कितने भी अच्छे हो। दूसरी बात, साथ में क्या है कि धन का जो ग्रह है जिसको हम बृहस्पति कहते हैं, कमजोर स्थिति में धन भाव में बैठा हुआ है, जो संघर्ष को बढ़ा जाता है। आपके अंदर बृहस्पति साधारणता दे रहा है, सामान्य व्यक्तित्व दिखाई पड़ रहा है। हाँ, हंसमुख स्वभाव देता रहेगा, हंसमुख स्वभाव होगा और देखा जाए तो दयालु और परोपकारी रहने वाले हैं। यश प्राप्ति के लिए आपके मन में सदा झुकाव रहेगा, स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह मन में रहेगी। दूसरी बात है, अगर हमारा बृहस्पति इस तरह से धन भाव में कमजोर स्थिति में बैठा जाए, बहुत सारी रेखाएं उसको काटती रहे, तो थोड़ा सा जो है ऐसे व्यक्तियों को शिक्षा में और धन प्राप्ति में बाधा आती है और व्यक्ति को बड़ों का सहयोग पाने में मुश्किल होती है। जो लोग जैसे आपसे उम्र में बड़े हैं या योग्यता में बड़े हैं, वे लोग सपोर्ट नहीं करते हैं। इसका मतलब है आपका जो है बृहस्पति थोड़ा कमजोर स्थिति में है। दूसरी बात, इस तरह से शनि रेखा पे भी, शनि की तरफ भी बहुत सारी रेखाएं जा रही हैं। नौकरी हो चाहे व्यवसाय हो, थोड़ा सा अड़चन की स्थिति पैदा करता है। और अगर हम देखते हैं वर्तमान में देखेंगे आप, राहु की स्थिति भी बहुत प्रबल स्थिति में जो है आपके अंदर आ रही है। धन रेखा को विशेषतर जो है राहु की रेखाएं बराबर काटती जा रही है। ये देखो पैंतीसवें वर्ष तक जीवन रेखा भाग्य रेखा को क्रॉस कर रही है ये रेखाएं। और इसी समय आपके मंगल पर अगर हम ध्यान से देखें, ये देखिएगा कि ये रेखाएं जो है ये क्रॉस कर रही हैं और आपके मंगल पे क्रॉस का चिन्ह है। ये मारक में चले जाते हैं ग्रह, जो मारक स्थिति को दिखाते हैं। देखो मंगल और राहु की युक्ति बनना अच्छा नहीं माना जाता है। राहु जो है एक तरफ से बहुत अद्भुत ग्रह है। ज्योतिष की दुनिया में एक रहस्यमय ग्रह इसको माना गया है। ज्योतिष में जो नवग्रह हैं उनमें राहु और केतु, केतु का भाग हमारा ये चीज होता है। ये देखो केतु भी आपका ठीक नहीं चल रहा है, मंगल भी आपका ठीक नहीं चल रहा है, काफी गड़बड़ है, काफी हिसाब किताब गड़बड़ा रहा है। अगर इनका कोई भौतिक अस्तित्व वैसे तो नहीं होता है, इनको छाया ग्रह कहते हैं। आकाश मंडल में आपको ये दिखाई नहीं देंगे, मगर एक रहस्यमय ग्रह ये है, रहस्यमय चीजें पैदा करती हैं। राहु आपका धन लूटता है, धन की स्थिति को खराब करता है। और इस तरह से मंगल जो है, मंगल के बीच में इसी समय जो है कट का निशान आ जाए, क्रॉस का निशान आ जाए, तो कोर्ट कचहरी का बहुत बड़ा मामला जो है व्यक्ति के अंडर में बन जाता है। तो व्यक्ति जो है जहां एक तरफ से धन से परेशान हो जाता है, वहीं कोर्ट कचहरी के मामले से भी परेशान हो जाता है। और निश्चित ही है जीवन में संघर्ष बढ़ेगा, निश्चित ही है किसी चीज़ में मन नहीं लगेगा, निश्चित ही है जब बृहस्पति भी जो है कमज़ोर स्थिति में आ जाए, धन का ग्रह कमज़ोर स्थिति में आ जाए, तो निश्चित है जीवन में थोड़ा उथल पुथल रहेगी। और कब तक रहेगी? पैंतीसवें वर्ष तक।
उसके बाद बहुत सुंदर आपके जीवन में जो है तरक्की मिलेगी। तरक्की मिलनी पैंतीसवें वर्ष के बाद से ही ठीक होनी बैठ जाएगी। और एक तरफ और देखो आप, एक तिल हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। सूर्य पर्वत पर तिल का होना अच्छा नहीं माना गया है। इसका प्रभाव भाग्य स्थान शनि तक जाता है, सीधे सीधे पड़ रहा है। आपके धन के मामले में और प्रसिद्धि, सम्मान और शोहरत के मामले में ये संघर्ष दे रहा है। जो बत्तीसवें वर्ष तक रखेगा और उसके बाद तिल रहेगा या नहीं रहेगा, मगर उसका असर खत्म हो जाएगा, ये बात निश्चित है। अब अगर हम देखें यहाँ पे जो शादी की रेखाएं हैं, उन रेखाओं को भी काफ़ी रेखाएं काट रही हैं। और इधर से देखें तो इधर से रेखाएं आके इस तरह से काट रही हैं। भाग्य रेखा को भी काट ले और जीवन रेखा को भी काट ले, और इस तरह से आपकी जो यूरिन रेखा है उसको भी रेखाएं काट लें, और शुक्र से जो है या मंगल से इस तरह से राहु रेखाओं का होना शादी में कहीं ना कहीं बहुत देरी या अड़चन का ये जो है ये द्योतक होती है। कम से कम जो है अगर बात करें हम शादी की जो योग बनते दिखाई दे रहे हैं, अभी बहुत कम दिखाई दे रहे हैं शादी के योग, मगर जो बनेंगे वो कहीं न कहीं जो है इकतीसवें या बत्तीसवें साल में जो है बहुत अच्छे योग जो है दिखाई दे रहे हैं। ऐसा नहीं है इकतीसवें और बत्तीसवें साल में आपके शादी के योग बहुत सुंदर हैं, बहुत अच्छे हैं। मगर जो एक्चुअल भाग्योदय होगा, धन की स्थिति बहुत सुंदर आपके जीवन में आएगी, वो आएगी आपके पास चालीसवें वर्ष से। चालीसवें वर्ष से आप जो जाएंगे, आप सरकारी नौकरी के अगर हम बात करें, भाग्य रेखा इस तरफ इशारा कर रही है कि सरकारी नौकरी आपके जीवन में है। आपका बृहस्पति को थोड़ा पुष्ट करना है तो शिक्षा के क्षेत्र में हुआ, इंजीनियरिंग में हुआ, चिकित्सा में हुआ, मैनेजमेंट में हुआ या शिक्षा में हुआ, ऐसे क्षेत्रों में कामयाबी ये दिलाएगी, मगर थोड़ा सा लेट दिलाएगी। जीवन साथी जो होगा काफ़ी अच्छा समझदार और पढ़ा लिखा होगा। हो सकता है ससुराल पक्ष काफ़ी संपन्न हो और आपको सहायता प्रदान करे किसी न किसी रूप से। बहुत सुंदर है। अगर हमें ये देखना है कि शादी के बाद जीवन की क्या स्थिति रहेगी, एक सिंपल सा फॉर्मूला है उसको देखने के लिए। आपको एक काम करना है कि अपनी कोई भी देख रहा हो, जो मेरे वीडियो देख रहा होगा, चाहे वो स्त्री है चाहे पुरुष हैं, मेल है फीमेल है, कोई भी देख रहा होगा, अगर फीमेल है तो बाएं हाथ को देखिएगा, उल्टे हाथ को देखिएगा, और मेल है तो अपने राइट हैंड को देखिएगा। और ये शनि से एक काल्पनिक रेखा इस तरह से खींच लीजिएगा, ये बीचों बीच से। उसके बाद देखिएगा माइंड रेखा का क्या हाल है और जीवन रेखा का क्या हाल है। अगर जीवन रेखा भी बहुत सुंदर सी जा रही है और मस्तिष्क रेखा भी बहुत सुंदर सी जा रही है तो आपका जीवन उतनी ही तालमेल से, उतनी ही सुखद तरीके से जो है व्यतीत होगा। और अगर आपको देखना है कि मुझे परिवार का सुख मिलना है कि नहीं मिलना है, बच्चों का सुख हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, दाम्पत्य जीवन का सुख मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको अपना शुक्र को देखना है। शुक्र आपका बहुत पुष्ट है, बहुत अच्छी अवस्था में है, तो ये कलत्र कारक इसको माना गया है, मैरिटल लाइफ का मालिक इसको माना गया है। आपका शुक्र बहुत सुंदर है, बहुत बढ़िया है, तो परिवार का आपको बहुत अच्छा सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन का आपको बहुत अच्छा सुख मिलेगा। मगर फिलहाल अभी शादी में थोड़ा सा अड़चन है, उस अड़चन को पूरा करने के लिए मैं उपाय दूंगा, वो बहुत ज़रूरी है। कोर्ट केस के लिए भी मैं उपाय दूंगा, ये भी बहुत ज़रूरी है। राहु की स्थिति को भी मैं उपाय दूंगा। अगर अभी आप नौकरी करें, अपना व्यवसाय न करें तो वो आपके लिए सबसे अच्छा है। प्राइवेट नौकरी आप शुरू कर लें और उसके साथ गवर्नमेंट नौकरी की, सरकारी नौकरी की आप कोशिश करें तो निश्चित ही जीवन में जो है सरकारी नौकरी की भी उम्मीद आपको हो सकता है मिल जाए। अभी वैसे कोई ग्रह नक्षत्र आपका बता नहीं रहा है। हाँ, पैंतीसवें वर्ष के बाद, पैंतीसवें वर्ष के बाद आपका जो व्यावसायिक चीज़ है, व्यवसाय के लिए आपको अपने आप रास्ता मिलेगा। वैसे अगर शुक्र के अनुसार हम देखते हैं, एक शुक्र ही है आपका जो बली अवस्था में है और एक ऊपरी मंगल आपका है जो बली अवस्था में है। ऊपरी मंगल आपको पराक्रम दे रहा है, आपको साहस दे रहा है, आपकी कायरता आपके जीवन से भगा रहा है, मन को मजबूत स्थिति में रखा रखे हुई है। और आपका शुक्र जो भी जीवन में विलासिता अभी दे रहा है, जो भी सुख दे रहा है, परिवार का जो भी साथ दे रहा है, नई चीज़ों के प्रति जो भी रुझान दे रहा है, जो भी आकर्षण की शक्ति आपके अंदर है, जो भी मान सम्मान यश की प्राप्ति आपके अंदर है, जो भी सम्मान है, यश है, कीर्ति है, इसके लिए जो है शुक्र ही एक ऐसा ग्रह है जो आपको वर्तमान में दे रहा है।
और शुक्र के कारण ही जीवन में गाड़ी बंगला सब आपके पास होगा, मगर जो आपके पास लक्ष्मी की जो प्राप्ति बहुत सुंदर अवस्था में होगी, धन और संपत्ति वाहन की जो प्राप्ति होगी, घर की जो प्राप्ति होगी, वो होगी आपके पास चालीसवें वर्ष के बाद। उससे पहले संघर्ष आपके जीवन में किसी न किसी रूप में रहेगा, धन के रूप में हो, मानसिक परेशानी के रूप में हो, चाहे किसी न किसी रूप में हो, ये चीज़ आपके जीवन में रहेगी। हाँ, हानि नहीं होगी, प्रतिष्ठा में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी, ये चीज़ जो है आपके जीवन में रहेगी। मगर अभी दो तीन सालों तक ये कोर्ट कचहरी का मामला आपके जीवन में रहेगा। मंगल को शांत कर लीजिएगा, लक्ष्मी को ये ये देने वाला रेखा है, बहुत सुंदर तरीके से आपकी जीवन में निरंतर प्रगति का कारण है, ये आपको देगी। मगर इसको जो है भयंकर रेखाएं जो है काट रही है और मारक बन रखा है, तो ऐसे में व्यक्ति कर्जे की स्थिति में फंस जाता है, उसको कहीं रास्ता नहीं मिलता है, डिसीजन लेने की क्षमता में असर पड़ जाता है। बहुत चीज़ें हैं, मगर मैं उपाय दूंगा, उन उपायों को जरूर करिएगा, उसी से जो है आपको बहुत सुंदर जो है जीवन में आपका प्रगति निश्चित है। अगर हम बात करते हैं, देखिएगा अंगूठा आपका बहुत सुंदर है, अंगूठे का पहला पौर भी बहुत अच्छा है, इच्छा शक्तियाँ बहुत सुंदर हैं, बहुत अच्छी हैं, बहुत बढ़िया है, तर्क शक्ति भी बहुत अच्छी है आपकी। और अगर शुक्र का पर्वत देखें, बहुत सुंदर है, कला के लिए, सौंदर्य के लिए, आकर्षण के लिए ये, और सुख के लिए, दाम्पत्य जीवन के लिए। और ऐसा व्यक्ति जिसका इस तरह से उभरा हुआ यहाँ पे होता है, ऐसा व्यक्ति थोड़ा बीमार कम पड़ते हैं, उनका जो स्वास्थ्य रहता है, स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है, घूमने फिरने के शौकीन ऐसे व्यक्ति होते हैं। अपने को मेंटेन करना, अपने को सज धजा के रखना, सज संवर के रहना, अपने व्यक्तित्व को संभाल के रखना, एक चकाचौंध रहना, ग्लैमर को अट्रैक्ट ये करता है, तो कहीं ना कहीं जो आपका व्यक्तित्व है वो बहुत सुंदर रहने वाला है। और लग्जरियस लाइफ की ओर जो है आप ज़्यादा अट्रैक्ट रहेंगे और ये आपको देगा भी, मगर कम से कम जो है पैंतीस वर्ष तक इस तरफ इशारा कर रहा है, थोड़ा संघर्ष की स्थिति रहेगी। और अभी ढाई से तीन साल तक ये कोर्ट वगैरह का मामला किसी न किसी रूप से चलता रहेगा, जल्दी ख़त्म हो इसके लिए मैं जो है उपाय दूंगा। दूसरा, आपको राहु का उपाय मैं ज़रूर दूंगा, जिससे जो पैसा आ रहा है वो बेफालतू खर्च ना हो, गंदी चीज़ों में खर्च ना हो, अच्छी चीज़ों में वो यूज हो। और जो आपका बृहस्पति थोड़ा कमज़ोर है, इसके लिए मैं उपाय दूंगा, जिससे पढ़ने लिखने में भी आपको जो है आपका दिल लगे और आप जो है जो आपकी मनोवांछित जो मन की इच्छा है उसकी पूर्ति हो जाए। एक रेखा यहाँ से शानदार निकल रही है, प्रोग्रेस लाइन है। ऐसे व्यक्ति शिक्षा के क्षेत्र में अगर काम करता है तो बहुत सुंदर विदेश यात्रा ऐसे व्यक्ति को मिलती है। राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता में भी वृद्धि होती है। अगर आपके मंगल को देखा जाए तो मंगल आपका ठीक नहीं है। मंगल आपको कोर्ट कचहरी का मामला तो दे रहा है, मगर कहीं ना कहीं अचल संपत्ति का ये लाभ आपको दिलवाएगा। आप अपनी कमाई से अपने जीवन काल में निश्चित ही अपने घर की प्राप्ति करेंगे, घर का सुख आपको जरूर मिलेगा। जीवन रेखा देखें, जीवन रेखा आपकी बेहतर है, बहुत सुंदर है। इस तरह से जीवन में थोड़ी कठिनाइयाँ हैं, थोड़ा आपका संघर्ष है, थोड़ा मानसिक परेशानी भी है, मगर जीवन में कोई बहुत बड़ा कष्ट, बहुत बड़ी हानि नहीं है। और देखा जाए तो एक रेखा इस तरह से यूँ निकल रही है, ये थोड़ा विपरीत के प्रति ज़्यादा आकर्षण पैदा करती है, बाह्य आकर्षण जो है ज़्यादा पैदा करती है, और विपरीत के प्रति भोग की जो है इच्छा व्यक्ति के मन में, भोग के विचार व्यक्ति के मन में ज़्यादा आते हैं। अगर हम बात करते हैं आपकी मस्तिष्क रेखा की, बहुत सुंदर मस्तिष्क रेखा है। इस तरह चंद्रमा पे जब मस्तिष्क रेखा आते हैं, व्यक्ति क्रिएटिव किस्म का होता है। लंबी और हवाई यात्रा का मौका ऐसे व्यक्ति को बहुत सुंदर मिलता है। किसी न किसी कला में, किसी न किसी आर्ट में व्यक्ति का मन डूबा रहता है। और थोड़ा सा वर्तमान स्थिति अगर ऐसी हो, संघर्षपूर्ण जीवन हो, तो थोड़ा चिंतातुर माइंड भी ऐसे व्यक्ति का रहता है। बहरहाल बहुत सुंदर है। अगर हम आपकी तर्जनी उंगली देखें तो अच्छी खासी लंबी है, धार्मिक भावनाएं भी बहुत सुंदर बढ़ाई हुई है। और कम से कम जो है ये तो बता रहा है पैंतीस वर्ष तक थोड़ा धन के मामले में, थोड़ा सा रोजगार के मामले में संघर्ष ही रहने वाला है। तब तक आप प्राइवेट नौकरी ही ज्वाइन कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, इसके बीच में अगर प्रभु ने चाहा तो जैसे आपकी भाग्य रेखा बहुत सुंदर इंतजार कर रही है और ये पर्वत दोष, दोष से विमुक्त हो जाता है, तो निश्चित ही शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, या आप कहें चिकित्सा के क्षेत्र में, या मैनेजमेंट के क्षेत्र में, या कोई ऐसा प्रतिष्ठित क्षेत्र है जो आपके मन में हो, उसमें जो है आपका चयन हो सकता है। बृहस्पति को ठीक करिएगा, सरकारी नौकरी आपके जीवन में है। यहाँ पे देखें तो एक सुंदर मछली का चिन्ह भी जो है नजर आ रहा है। व्यक्ति को कहीं पे भी मछली का चिन्ह बना हो, क्रिएटिव बनाता है। व्यक्ति बहुत सुंदर होता है और खासकर बृहस्पति पे अगर बना होता है तो व्यक्ति अपनी मेहनत, अपनी लगन के कारण दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करता है। मगर पैंतीसवें वर्ष के बाद ये चीज़ें आपके साथ होंगी।
कुछ रेखाएं नीचे की ओर ये आ रही हैं, ये धार्मिकता अध्यात्म की ओर व्यक्ति को ले जाती है। अगर बीच की उंगली देखें तो शनि के बहुत सुंदर योग हैं, बहुत अच्छे योग हैं और कहीं ना कहीं समझदारी से विवेकपूर्ण तरीके से व्यक्ति काम को लाता है। शनि का पर्वत भी बहुत सुंदर है, पर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेखाएं हैं, कहीं ना कहीं नौकरी में हुआ, रोजगार में हुआ, अड़चन की स्थिति पैदा करता है। अगर हम बात करते हैं सूर्य की उंगली का, सूर्य की उंगली अच्छी भली है, थोड़ा सभी उंगलियां कहीं ना कहीं बीच वाली उंगली के साथ जो है युक्ति बना रही हैं, झुक रही हैं, तो इससे क्या होता है कि थोड़ा जीवन काल में खुशियों में कमी देखने को मिल जाती है। इन सब का मैं उपाय दूंगा। अगर सूर्य की हम उंगली देखते हैं तो अच्छी खासी लंबी है, बहुत सुंदर है, कहीं ना कहीं धन और ऐश्वर्य और नाम फेम की ओर जो है ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। सूर्य का पर्वत ठीक है, बहुत ज़्यादा बैठा नहीं है, इतना तो चलता है, मगर इसके कारण जो है शोहरत में, धन में सीधा प्रभाव पड़ रहा है जो बत्तीसवें वर्ष तक रहेगा। वैसे सूर्य की रेखा बहुत सुंदर है, बहुत गजब की है, ये आपको राजगद्दी राजयोग जरूर दिलवाएगी। अगर हम सबसे छोटी उंगली की बात करें, अच्छी खासी लंबी है, बढ़िया है, कम्युनिकेशन स्किल्स में सुधार होगा, आने वाले टाइम में व्यक्तित्व में ये सुधार करेगा। हाँ, थोड़ा सा ये उठा हुआ बहुत अच्छा है, मनोवैज्ञानिक स्तर पे बहुत सुंदर रहेगा, योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाली इंसान होंगे, तीव्र मस्तिष्क के स्वामी होंगे और कहीं ना कहीं आपका जो चेहरा है, आपका जो व्यक्तित्व है वो बड़ा सुंदर नजर आ रहा है और आगे और ज़्यादा निखरता रहेगा। अगर ऊपरी मंगल की बात करें, कैसी भी जीवन में परिस्थिति आ जाए, कितनी भी कठिन परिस्थिति आपके जीवन में आ जाए, तो उसका बहुत सुंदर ढंग से मुकाबला करेंगे, मन दृढ़ रहेगा, साहसी होंगे, निडर होंगे। अगर आपका हम चंद्रमा का क्षेत्र देखते हैं, चंद्रमा का क्षेत्र भी आपका अच्छा है, मगर जल क्षेत्र से दूर रहेगा, जल क्षेत्र से खतरा होने की पूरी आवश्यकता है। अगर इसमें देखें इस तरह से एक बन रहा है, अगर ये पूरा बनता है तो विदेश के योग या अचानक धन प्राप्ति के योग कहीं ना कहीं नजर आ रहे हैं। भाग्य रेखा को देखें तो भाग्य रेखा सीधी जा रही है, बहुत सुंदर है। चालीसवें वर्ष से ये अपना फलादेश देगा और व्यक्ति के पास धन के मामले में हुआ, वाहन का सुख, मकान का सुख और धन का सुख, ये तीन चीज़ें आपके जीवन में निश्चित ही रहने वाली है।
अगर हम बात करते हैं तो अगर देखा जाए अभी, अगर अभी की स्थिति देखते हैं तो अभी थोड़ा संघर्ष है, संघर्ष की स्थिति चल रही है। और जॉब के मामले में देखें तो अभी प्राइवेट जॉब करिएगा फ़िलहाल, और सरकारी जो नौकरी है उसके लिए जो है आप मेहनत करते रहिएगा। भगवान ने चाहा तो पैंतीसवें वर्ष तक आपको निश्चित ही जॉब वगैरह मिल जाएगी। अगर नहीं मिलते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े योग नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो आप जो है शुक्र से संबंधित व्यवसाय करें, बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। जैसे रेडीमेड कपड़ों का व्यापार हुआ, जैसे कला हुआ, जैसे आप कहें ब्यूटी इंडस्ट्री वगैरह में हुआ, ऐसे में बहुत अच्छा जो है आपका रहने वाला है। अगर हम बात करते हैं जो अच्छा समय आएगा वो चालीसवें वर्ष से बहुत सुंदर है, और शादी के योग जो बन रहे हैं वो कहीं ना कहीं बत्तीसवें वर्ष में बहुत सुंदर योग बन रहे हैं, इकतीस और बत्तीसवें वर्ष में, तब तक आपकी शादी के बहुत भरपूर योग हैं और परिवार बच्चों का सुख बहुत अच्छा आपको मिलने वाला है। मैं कुछ उपाय दूंगा, उससे बहुत अच्छी राहत आपको मिलेगी, उसको निश्चित करिएगा। और ये डेढ़ दो साल में ये आपका कोर्ट कचहरी का मामला भी ख़त्म हो जाएगा।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।